सूफी पंच्वाबी लोग संगित के विश्व विख्यात गायक और सांसत पदमश्वी हंसराज रहंस नहीं जो अपनी जुदाई आवाज में सूफियाना कलम भजवनगीत सुनाये तो शोता छूमने को मजबूर हो गए उनकी गायकी के सूफियाना अंदाज ने संगीत रहसियों को से खूब डालिया बजवाई और सुर्व समराज तांसेन की दोहरी को मीठे मीठे रुखानी संगीत से निहाल कर दिया मौका था तांसेन समारों की पूर्व संधिया पर पूर्व रंग गमकाद इसके तहत यहां इटंका मैदान हजीरा पर संगीत सभास जवाई गई सूफियाना अंदास हंसराज अंसीच्वी के गायन में नहीं बलकी मिजास में भी चुलक रहा था उन्होंने सूफिजम के बावस्ता अजमेर शरीफ के सूफिसंत मौई दिन चुस्ति का कलाम रखो मौर लाज हरी गरीब नवाज से अपने गायन का आगास किया इसके बाद उन्होंने जब राग मालकोश में प्रेम गित प्यार नहीं है सुरसित जिसको वो मूरक इंसान नहीं है सुनाया तो पूरा परीसर प्रेम में हो गया इसकडी में हंसराज हंस ने राग बैरागी पर अधारित नजीर अपकार बादी की गजल सुनाकर माहौल को रुमानी बना दिया हंसराज हंस ने इस मौके पर महरूम निदा पाजली सहाब और गजल समराज एवं जगजीत सिंग को भी याद किया आपको बता दे विश्व भर में सूफी संगीत को सिध्ध प्रातना के स्वर के रूप में स्थाफित करने का श्रीय पदमश्री हंसराज हंस को भी है सूफियाना गाईकी के सरताज नुसरत फते अली खान सहब के साथ भी वो काम कर चुके है उन्होंने मशगूर हिंदी फिल्म कत्रे धागे मौसम बाश्रा बच्चू जोरी नंबर वन सहीत कई फिल्मों के लिए गाने गाया है और वो गाने हिट सावित हुए है कहूं तो मुप जल जा गुंगे को गुंगे को सपनों में हुआ गुंगे को सपनों पे हुआ जो समझ समझे पच्चता आए समझा मारा